Hello friends, welcome to food Lada. आज हम बनाने जा रहे हैं फ्रेश मटर की दही वाली सब्ज़ी। इसके लिए हम मटर को सबसे पहले उबाल लेंगे और इसी के साथ इसमें डालेंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, एक काली इलायची और दो लौंग। साथ ही डालेंगे आधा टमाटर, आधा प्याज और एक हरी मिर्ची और एक चम्मच नमक। अब इसको हम बॉईल होते रहने देंगे। अब मसाले की तैयारी करते हैं, जिसके लिए मैंने लिया आधा कप दही और जिसमें नमक, मिर्च, हल्दी और धनिया मिला दिया है और इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि दही में कोई लम्स ना रहे। अब बचे हुए आधे टमाटर और आधे प्याज को बारीक बारीक काट लेंगे और चार से पाँच लहसुन की कलियाँ भी काट लेंगे। मटर उबल गया है, इतनी अच्छी तरह से उबला है कि आराम से मैश हो रहा है। अब हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। ऑयल गरम करके मैं इसमें डालूँगी जीरा, हींग और कटा हुआ लहसुन। जब ये लहसुन लाल हो जाए उसके बाद हम ऐड करेंगे कटा हुआ प्याज। प्याज को हम ढक देंगे ताकि ये जल्दी सॉफ्ट हो जाए और इतने समय में जो उबला हुआ टमाटर, प्याज और मटर था उसको हम थोड़ा मैश कर लेते हैं। जब प्याज सुनहरी होने लग जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर और फिर से थोड़ी देर ढक के पकने देंगे ताकि टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए। टमाटर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं और अब इसमें दही और मसाले का मिक्स ऐड कर देंगे। और इस समय हमें करछी लगातार चलानी पड़ेगी। अगर छोड़ दिया थोड़ी देर के लिए भी तो दही फट जाएगा। जब तक इसमें से तेल वापस से रिलीज़ ना हो जाए तब तक हमें करछी चलाते रहना है और इसको भूनना है। अब सारा तेल रिलीज हो गया है तो मटर के साथ ही मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया था और उसको हम इसमें डाल देंगे। आपको जितनी कंसिस्टेंसी चाहिए उतना पानी ऐड कर सकते हैं। साथ में डाला है थोड़ा हरा धनिया कटा हुआ और अगर कोई मटर अभी भी मैश नहीं हुआ है तो हम इस तरह से मैश कर लेंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा उबलने लगे हमारी सब्ज़ी तैयार है। आप इसे राइस या रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। Thank you for watching.